हेलो माइड लबली स्टुडेंस तो वापस आ चुके हैं अब भौकाल मचाएंगे और ये हैं जैसंकर प्रसाद जी जो आपको हिंदी में पांच नंबर दिलाएंगे हेलो माइड लबली स्टुडेंस वेलकम बैक टु माइड चैनल सुभाम लेकिशरा माइसेल्प सुभाम गोश्वामी आज के इस वीडियो में हम क्लाश 12 हिंदी में पांच नंबर कम्पलीट करेंगे क्योंकि इस वीडियो में हम आपके लिए लिए कर आए है हिंदी के एक बहुत ही महान कभी जिनका नाम है जैसंकर प्रसाद जी इनके साहितिक परचे और इनकी रशनाओं को 12 वाले student कहा रहे थे साराब जैसंकर परसाद जी के साहितिक पर्चे फर वीडियो बनाईए वैसे आपके board exam में साहितिक पर्चे आता है लेकिन क्या आपको starting में जीवन पर्चे लिखना जरूरी है तो हाँ बिल्कुल जरूरी है और आज के इस वीडियो में जैसा मैं बताओंगा अगर ऐसे लिख कर आओगे तो examiner को भी बोलना पड़ेगा ले ले बेटा 5 में 5 इस पे 13 ही हक है क्योंकि इस तरह से आपको लिखना है जैसा मैं इस वीडियो में बताने वारा हूँ तो छोटा सा दूडियो है ध्यान से देख लो भाईया थोड़ा समय दे दो क्योंकि ये 5 नंबर आपका complete कराएंगे तो चलिए start करते हैं जैसांगर प्रसाद जी एक ऐसे कभी हैं जो high school में भी थे आपको याद होगा और intermediate में भी हैं और तब तक रहेंगे जब तक 12 ओलों को 5 नंबर नहीं दिलाएंगे तो सबसे पहला heading रहेगा जीवन परिचे इसमें हमें क्या निखना इनका जर्म कब हुआ कहा हुआ माता पिता उनकी मृत्यू छोटा सा जीवन परिचे लिखिएगा main heading शाहितिक परिचे और रचनाए होती है जो आपको थोड़ा अच्छे से लिखना है वो मैं अभी बताओं बाटेंसर मतलो सारा काम हमारा है ठीक है तेलिए जीवन परिचे में जैसंगर परिचाद का जर्म काशी के एक प्रतिष्टित बैश्य परिवार में सन 1889 स्बी में हुआ था ये लाइन बहुत important है मलब इनका जर्म कहा और कब हुआ इनके पिता का नाम देवी परिचाद था इनका जर्म कबोर कहा हुआ इनके पिता का नाम क्या था इनकी शिच्छा कहा हुई और इनकी मृत्यू बस छोटा सा लिखना है कुछ खास नहीं लिखना तो ये तो जीवन परिचे था अब इनके साहितिक परिचे को देखेंगे जो सबसे मेन हेडिंग है उसको देखेंगे फिर रचनाओं को देखेंगे बनाब सब कुछ मैं बताऊंगा देखो दूसरा हेडिंग हमारा नहींगा साहितिक परिचे और साहितिक परिचे में आपको पता ये क्या लिखते है बलब इनका साहित में परिचे कैसा यह किस परकार के कभी थे, कुछ पुरुसकार मिला है उसको भी लिख दीजिए, यही है साहितिक परिचे, बलब हिंदी साहित में इनका परिचे कैसा है, बस वही लिखना होता है, देखो, साहितिक परिचे हेडिक डालके हम लिखेंगे, द थे, कुश्चन आता है अब्जेक्टिम में, छायावाद का परवर्तक किश्य माना जाता है, तो जैसंगरत प्रसाद जी को, ठीक है, ये नाटक कार थे, मलब नाटक लिखते थे, कथा कार थे, कथाएं भी लिखते थे, उन नायक और उपन्यास कार भी थे, उपन्यास भी लि किर्ट के थे, और इन्होंने विशुद्ध मानोता वाजे दृष्टकोर वाडे प्रसाद जी ने अपने काव में आध्यात्मिक आनंदवाद की प्रतिष्ठा की है, ठीक है, आगे देखिए, प्रेम और सौंदर्य इनकी काव के परमुख विसे रहे हैं, मुलब इनकी जो क शमवेदना उनकी कविता का प्राण है, जो हम लोगों में है, तभी हम पढ़ रहे हैं, प्रसाद जी ने नाठा को पन्यास कहानी निबंध, आधी सभी साहितिक बिधाओं पर अपनी लेखनी चलाई है, और अपनी कृतित से इन्हें अनंकृत किया, प्रब साहितिक परचे में लिखना होता है, जादा मत लिखेगा, कम तो बिल्कुल मत लिखेगा, ठीक है, देखो, रचनाएं, जैसंकर प्रसाद जी की रचनाएं निमना है, आपको हेडिंग वाइस लिखना है, खुप शुंदर दिखे, अच्छा दिखे, नंबर भी ऐसे ही मिलेगा, काग डिग देखो, जो आपके हिंदी में objective question आते हैं, बहु भी कल्बिया प्रसन, उनमें ये सारे question आते हैं, काम आयनी किस की रचना है, आशू किस की रचना है, लहर किस बिधा की रचना है, तो ये सारे question यहां से उठाए जाते हैं, तो यहां पे आपको रचनाएं याद रखनी है, रशनाव कहानी उपन्याज निबंद चंपो ठीक है तो ये इनकी रशनाएं हो गई बस हो गया ऐसे ही आपको जैसंगर परसाद जी का पूरा साहितिक पर्चे और रशनाओं को लिखना है पहले छोटा सा हेडिंग जीवन पर्चे इनका जन्म जन्मस्थान मृत्यू पढ़ा तो आज का क्लास बहुत important था I hope कि आपको सारे questions समझ में आ चुके होंगे सारी चीजे topic समझ में आ चुके होंगे कैसे जाकर लिखना है तो आज का ये वीडियो यहें पर फिरिश होगा हम मिलेंगे next video में next topic के साथ तब तक के लिए जै हिंद